आईनी हिंदी के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। और अगर आप सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं तो आपने एक न्यूज़ के बारे में काफ़ी सुना होगा और वो है Russian R D ninety three M A engine. आखिरकार ये न्यूज़ क्या है और क्यों लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस से इसको जोड़कर देखा जा रहा है? क्या वाकई ये इंजन तेजस के लिए general electric F four zero four का एक परफेक्ट अल्टरनेटिव हो सकता है? और क्या भारत अपने प्लेटफॉर्म में single-engine जो है रशियन वो इस्तेमाल करेगा? तो आइए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो, जहां पर इन्हीं सारे प्रश्नों के उत्तर हम ढूंढेंगे। दोस्तों, बात ये है कि जब से मीडिया में खबर सामने आई है कि General Electric supply chain issues के चलते F four zero four engine की डिलीवरी को लेकर के फाइनल कमिटमेंट करने से बच रहा है और एक के बाद एक टाइमलाइन जो है सामने रखी जा रही है, तो उसके बाद से जो डिफेंस एंथुजियास्ट हैं इनके मन में रोष का भाव लगातार उत्पन्न हो रहा है। वो खुश नहीं है क्योंकि हमारा प्यारा तेजस जो कि मार्च में ही भारतीय वायुसेना को ज्वाइन कर सकता था, वो अभी भी अगस्त बीत गया है, सितंबर आने वाला है और भारतीय वायुसेना को नहीं मिला है। और इसीलिए डिफेंस एंथुजियास्ट के मन में क्वेश्चन ये है कि क्या हम वाकई ओवर डिपेंडेंसी तो नहीं दिखा रहे हैं जनरल इलेक्ट्रिक F four zero four के ऊपर, जबकि उससे पावरफुल इंजन रशिया ने तैयार कर दिया है जो कि लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस की जो रिक्वायरमेंट है उसको ना सिर्फ पूरा कर सकता है बल्कि उसके तुलना में ज़्यादा एडवांस भी है। और ये इंजन है मुख्यतः जनरल इलेक्ट्रिक के कंपेटिटर जो R D thirty three, R D ninety three M A. दरअसल 2020 में United Engine Corporation, जिसको UEC के नाम से जाना जाता है, उन्होंने अनाउंस किया था कि वो एक नए turbofan engine को टेस्ट कर रहे हैं जिसका नाम R D ninety three M A था। दरअसल ये इंजन RD-93 का एक इम्प्रूव्ड वेरिएंट है। जी हाँ, RD-93 वही इंजन है जो पाकिस्तान के और चाइना के JF-17 Thunder को पावर करता है और ये एयरक्राफ्ट पाकिस्तानी वायुसेना के जो कह सकते हैं ताकत का केंद्र बिंदु बना हुआ है। अब RD-93MA की बात करें तो ये predecessor के तुलना में बहुत सारी एडवांसमेंट के साथ देखा जा रहा है, जैसे कि इसकी thermodynamic parameters को इंक्रीज किया गया है, इसकी जो fan design है उसको इम्प्रूव किया गया है, इस पर एक advance automatic power plant control system देखने को मिलता है। साथ ही साथ United Engine Corporation ने इस इंजन के safety features को भी इन्हेंस किया है, जैसे कि इसमें emergency engine start mode देखने को मिलता है जो कि single-engine fighter aircraft के लिए काफ़ी क्रूशल माना जाता है। ओरिजिनली ये जो इंजन था कि तकरीबन 91 किलोन्यूटन का थ्रस्ट जनरेट करेगा और ऐसा होता भी है, और वो इसे परफॉर्मेंस वाइज जो RD-93 है जो कि चौरासी किलोन्यूटन का थ्रस्ट जनरेट करता है उसके कंपैरिजन में एक बड़ा परफॉर्मेंस बूस्ट के तौर पर देख रहे थे। दरअसल RD-93MA फिलहाल कोई अभी ऑर्डर को प्राप्त नहीं किया है। पहले ये माना जा रहा था कि ये JF-17 Block-III में इस्तेमाल किया जाएगा, लेकिन बाद में JF-17 Block-III में इन इंजन्स को देने से मना कर दिया गया और अब इसे लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस के तौर के ऑप्शन के तौर पर देखा जा रहा है। दरअसल इस समय जो डिले चल रही है F four zero four के डिलीवरी में, उसके बाद से जो डिबेट है वो ट्रिगर हुई है कि क्या भारत को Russian Engine पे कंसीडर करना चाहिए? क्या रशियन RD-93 भारतीय वायुसेना की ज़रूरतों को पूरा कर सकता है? क्योंकि ये इंजन ना सिर्फ ज़्यादा एडवांटेजियस कंडीशन में है, बल्कि ये काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव्ड है और ये जनरल इलेक्ट्रिक F404 की तुलना में भारत को सस्ता भी पड़ सकता है। आपको बता दें कि जो RD-33 engine है, जिसे भारत में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है, उसकी तुलना में जो RD-93MA है, इसे स्पेशली single-engine fighters के लिए ही डिज़ाइन किया गया है, क्योंकि इसमें जो safety features है वो काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस्ड हैं और RD-93 की जो इम्प्रूव परफॉर्मेंस है और रिलायबिलिटी का जो क्लेम है वो तेजस के लिए काफ़ी बेनिफिशियल साबित हो सकता है। लेकिन आपको बता दें, क्योंकि इस इंजन को अभी तक कोई ऑर्डर नहीं मिला और प्रैक्टिकली किसी फाइटर जेट में ये ऑपरेशनल नहीं है, तो इसको लेकर के डिफेंस एक्सपर्ट का एक ग्रुप ये मानता है कि इतना बड़ा रिस्क भारत को नहीं लेना चाहिए, क्योंकि Russian Engine के साथ भारत का जो एक्सपीरियंस रहा है वो काफ़ी अच्छा नहीं रहा है। इनफैक्ट आपको बता दें कि भारतीय नौसेना के जो मिग 29 है, भारतीय वायुसेना की जो मिग 29 है, इनमें इंजन रिलेटेड इश्यूज हमेशा बने रहे हैं और वो काफ़ी परेशान भी हुए हैं। इनफैक्ट जो AL-31 engine है उनमें भी बहुत सारे फ्लॉज हैं जिनको दूर करने का प्रयास आज भी किया जा रहा है। और एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि तेजस जैसे प्लेटफॉर्म के लिए इतना बड़ा रिस्क लेना कहीं से भी सेंसिबल डिसीजन नहीं होने वाला है। आपको बता दें कि मान लीजिए अगर RD-93 को हम कंसीडर भी करते हैं तो ये जो पूरा काम होगा ये इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि ऑलरेडी हमने 93 जनरल इलेक्ट्रिक F404 के जो ऑर्डर्स हैं वो प्लेस कर दिए हैं और आने वाले भविष्य में इन नंबर्स में बढ़ोतरी निसंदेह हमें देखने को मिलेगी। और हमने पूर्व के रिपोर्ट्स में भी आपको बताया कि हम फाइटर जेट बना रहे हैं, हम कोई दो पहिया या चार पहिया वाहन नहीं बना रहे हैं जिसमें हम एक दो महीने में ही सारा काम पूरा कर लेंगे। इसमें हमें एक्सटेंसिव मॉडिफिकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, हमें तेजस की जो इंजन बे है उसको फिर से रीडिज़ाइन करना पड़ सकता है और जो रियर फ्यूजलाज है उसमें चेंजेस भी करने पड़ सकते हैं ताकि वो इन इंजन को इनकॉर्पोरेट कर सके। यानी कि HAL ने पहले भी कह दिया है कि इंजन स्वैपिंग का कोई सेंस ही नहीं बन रहा है, क्योंकि अगर हमने ऐसा करने का सोचा भी तो ये मान के चलिए कि आपको तकरीबन इसमें चार वर्षों तक की डिले देखने को मिल सकती है। अब आप खुद बताइए कि हम इस कंडीशन में हैं कि हम चार वर्षों की डिले को अफोर्ड कर पाएँ, वो भी तब जब भारतीय वायुसेना ऑलरेडी घटती स्क्वाड्रन की क्षमता से परेशान है और मिग 21 की दो स्क्वाड्रन जो कि ऑलरेडी 2025 में डीकमीशन की जानी है, तो ऐसी स्थिति में इतना बड़ा रिस्क तो भारत नहीं लेगा। इनफैक्ट अभी तक जो RD-93MA है इसको लेकर भारत को कोई ऑफर भी नहीं आया है। तो फिलहाल इस डिबेट पे यहीं पे विराम लग जाता है कि भारत इसको लेगा या नहीं, क्योंकि ये जो डिबेट है ना ये समय समय पर ट्रिगर होती ही रहेगी। इससे पहले डिबेट ट्रिगर हुई थी कि क्या भारत को जनरल इलेक्ट्रिक F404 फोर की जगह पर जो ई जे टू हंड्रेड है या फिर सैफरान का एम एटी एट है, इसको सेलेक्ट करना चाहिए। तो एम एटी एट के बारे में तो आपको बता दें कि वो पचहत्तर न्यूटन का ही थ्रस्ट जनरेट करता है, यानी हमारे कावेरी इंजन इससे ज़्यादा जनरेट करेंगे जब उन्हें आफ्टर बर्नर मॉड्यूल से इक्विप कर दिया जाएगा। क्योंकि कावेरी इंजन को लेकर भी यही क्लेम किया जाता है कि वो तिहत्तर से पचहत्तर न्यूटन का थ्रस्ट जनरेट करेगा। तो अगर हमें एम एटी एट इस्तेमाल करना है तो एक्सपर्ट्स यही मानते हैं कि इससे अच्छा फिर हम कावेरी इंजन के लिए ही रुक जाते हैं। और रही बात ई जे टू हंड्रेड की, तो फिर वही बात आ जाती है कि ई जे टू हंड्रेड के लिए भारत को एक नए सिरे से जो इंजन डील है ये साइन करनी पड़ेगी। और आप सबको पता है कि इंजन डील में निगोशिएशन कितना लंबा हो सकता है, price, T O T, local manufacturing, spare parts का प्रोडक्शन वगैरह वगैरह, ये सब चीज़ें करने पे भारत को एक लंबा समय व्यतीत करना पड़ सकता है। तो इसीलिए एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि हमें जनरल इलेक्ट्रिक के साथ मिलकर के जो इश्यूज़ हैं इन्हें जल्द से जल्द रिजॉल्व करने का प्रयास किया जाना चाहिए। और अगर हमें इंजन स्वैपिंग करनी ही है तो वो इंजन कोई विदेशी इंजन ना होकर के अगर कावेरी इंजन हो तो फिर यहाँ पर सोने में सुहागा है, क्योंकि कावेरी इंजन जो है ये ना सिर्फ तेजस के लिए ही बनाया गया है, क्योंकि जब इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ अस्सी के दशक में तो एकमात्र उद्देश्य के साथ हुई थी और वो थी लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस को पावर करना। तो इसीलिए ना तो हमें आर डी नाइन्टी थ्री की फ़िलहाल ज़रूरत है और ना ही हमें ई जे टू हंड्रेड पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। हमें अगर ध्यान केंद्रित करना ही है तो स्वदेशी इंजन डेवलपमेंट प्रोग्राम में करना चाहिए, जिसको लेकर जी टी आर ई ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा गंभीर है। तो फिलहाल आपको क्या लगता है, भारत को नए इंजन की तरफ सोचना चाहिए या फिर जो हमारे जनरल इलेक्ट्रिक के एग्जिस्टिंग ऑर्डर है इस पर ही आगे बढ़ना चाहिए? क्योंकि आपको बता दें दो हज़ार छब्बीस से पहले जो जनरल इलेक्ट्रिक का इंजन प्रोडक्शन है इसके सामान्य होने की कोई उम्मीद नज़र नहीं आती है और ये बात खुद जनरल इलेक्ट्रिक ने भी एक्सेप्ट करी है। उन्होंने कहा है कि कार रिज्यूम तो हुआ है, लेकिन अभी वो चौबीस, सोलह से लेकर चौबीस इंजन प्रति वर्ष का जो कमिटमेंट है उसको पूरा करने में एक वर्ष का समय लगा सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, नए चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।